Hello friends, welcome in Rashmi's kitchen. आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ न्यूट्रिएंट्स से भरपूर आंवले की चटपटी चटनी, वो भी एकदम देसी स्टाइल में। खाने में बहुत ही टेस्टी है। इस सीज़न में आंवला हर जगह मिलता है और ये हमारे शरीर के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। और सबसे बड़ी बात है कि ये एक इम्यूनिटी बूस्टर है। बहुत सारे लोगों को आंवले का टेस्ट पसंद नहीं आता है, तो आंवले को आप इस चटनी के रूप में खाएं, बहुत ही टेस्टी लगेगा। इसे बनाने के लिए मेरे पूरे वीडियो को ध्यान से देखें। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को दबाएँ ताकि मेरे लेटेस्ट वीडियो आप तक सबसे पहले पहुँच सके। तो चलिए आंवले की चटपटी चटनी बनाती हूँ। आंवले की चटनी बनाने के लिए मैं यहाँ पे छः सात आंवले ली हूँ, जिसे अच्छे से वॉश कर ली हूँ। इसे एकदम देसी स्टाइल में बनाना है, तो चलिए गैस पर ये लिट्टी सेकने वाला स्टैंड रख लें। यदि स्टैंड नहीं है तो आप बिना रखे भी आंवले को आग पर सेक सकते हैं। गैस को ऑन कर लें और इसे आग पर पका लेना है। लो फ्लेम करें। अब एक एक करके आंवले को इस स्टैंड पे रख दें। इसे आग पर पकाना है। इस तरह से पकाकर आंवले की चटनी बनाएंगे तो उसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। आंवले को कुछ देर तक पकाने के बाद इसे पलट लेना है। फ्लेम को एकदम लो पे ही रखना है। ऑलमोस्ट 40 से 50% तक आंवला यहाँ पे पक जाएगा और टेस्ट एकदम स्मोकी, एकदम देसी स्टाइल आएगा। इस तरह से इसे पका लेना है। ये देखिए, इसे पाँच से सात मिनटों तक पलट पलट कर सेक ली हूँ। अब इसे निकाल लूँगी। निकालने के बाद इसे अच्छे से ठंडा होने देना है। उसके बाद इसका छिलका निकालना है। आंवला ऑलमोस्ट ठंडा हो गया है। अब एक नाइफ़ ले लें और ये देखिए, इसे बहुत ही आसानी से पील हो जाएगा। इस तरह से इसे छील लें, कोई परेशानी नहीं आएगी। ये बहुत ही आसानी से छिल जाएगा। सारे आंवले को इसी तरह से छील कर तैयार कर लें। ये देखिए, सारे आंवलों को छीलकर तैयार कर ली हूँ। अब इसे धोना नहीं है। यदि इसे धो देंगे तो इसका स्मोकी फ्लेवर चला जाएगा। अब इसे रफली चॉप करके तैयार करना है। और अब एक प्लेट ले लें और आंवले को रफली काट लें। इस तरह से आग पर सेक कर आंवले की चटनी आप ज़रूर ट्राई करें। ये बहुत ही टेस्टी होता है और स्मोकी फ्लेवर इसका बहुत ही पसंद आता है। रफली काट लेना है क्योंकि हमें इसे भूनकर पीसना है। इसे भूनकर बनाएंगे तो ये पंद्रह से बीस दिनों तक या फिर महीनों तक ये ख़राब नहीं होगा। तो इसे हल्का सा फ्राई कर लेना है। तो इसे पहले कट कर लें, रफली कट कर लेना है।
सारे आंवले काट कर तैयार कर लेने के बाद गैस की ओर चलें। अब एक पैन लें, उसमें 2-3 टेबल स्पून सरसों का तेल डालकर उसे हल्का गर्म करें। फ्लेम को एकदम लो पे रखें। उसमें ये सारे मसाले डालना है, हींग, जीरा, सौंफ, मेथी। यदि आप लहसुन प्याज खाते हैं तो 4-5 लहसुन की कलियों को छील कर डालें, यदि नहीं खाते हैं तो उसे स्किप कर सकते हैं। काली मिर्च और ये देखिए पीली सरसों मैं ली हूँ। मैं सभी इंग्रेडिएंट और उसका मेजरमेंट डिस्क्रिप्शन में डाल दी हूँ। तेल को हल्का गर्म करें और उसमें सारे मसाले डालें। सबसे पहले मैं यहाँ पे हींग डाली, काली मिर्च, जीरा, सौंफ, ये सारे मसालों को डालकर पका लेंगे। मिक्स कर लें। सारे मसालों को डालकर हल्का सा भुनने के बाद इसमें सरसों डालें। मैं यहाँ पे पीली सरसों डाली हूँ, आप चाहें तो काली सरसों भी यूज कर सकते हैं। सरसों को कुछ देर पकाने के बाद इसमें लहसुन की कलियाँ और करी पत्ते डाल दें। फ्रेश करी पत्ते डालेंगे तो चटनी का टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। मिक्स करें। लो फ्लेम पे ही इसे कुछ देर भूनें। 10-15 सेकेंड तक मसालों को भूनने के बाद इसमें काट के रखे हुए आंवले डाल दें। इसमें 5-6 सूखी लाल मिर्च मैं डाली हूँ। लाल मिर्च की क्वांटिटी आप अपने टेस्ट के अनुसार एडजस्ट करें, यानी कि थोड़ा कम या फिर थोड़ा ज़्यादा कर लें। हल्का सा फ्राई कर लें। सारे इंग्रेडिएंट डालने के बाद इसे लो फ्लेम पे 1-2 मिनट तक भून लें। 2 मिनट तक आंवलों को भूनने के बाद इसमें सूखे मसाले डालें। हल्दी का पाउडर, मैं यहाँ पे कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर डाली हूँ, इससे चटनी का कलर अच्छा आएगा, ये ज़्यादा तीखा नहीं होगा। मिक्स कर दें। मिक्स करने के बाद इसे ढक देना है और इसे कुछ कुछ देर पर चलाते हुए भुनना है ताकि आंवले अच्छे से पक जाएं। फ्लेम को एकदम लो पे रखें, नहीं तो मसाले जल सकते हैं। सिर्फ 1 से 1.5 मिनट तक मैं इसे लो फ्लेम पे पकाई हूँ। ढक्कन को हटाकर इसे मिक्स करना है। पूरी चटनी बनाने के बीच में फ्लेम को कभी भी हाई पे या मीडियम पे भी नहीं करना है, लो पे ही रखना है। अब इसमें नमक डाल दें टेस्ट के अनुसार और इसमें मैं 1 टेबल स्पून गुड़ डाल रही हूँ। यदि आप चटनी में हल्का सा मीठा पसंद करते हैं तो इसे डालें, नहीं तो आप स्किप कर सकते हैं। या फिर यदि गुड़ की जगह आप चीनी डालना चाहते हैं तो 1 टीस्पून चीनी डाल सकते हैं। खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगा। इसे मिक्स कर दें और गुड़ के मेल्ट होने तक एकदम लो फ्लेम पे पकाएं। फ्लेम को एकदम लो पे ही रखें।
एक से डेढ़ मिनट तक पकाने के बाद ये देखिए गुड़ भी मेल्ट हो गया है, आंवला भी गल गया है। मिक्स करें, फ्लेम को अब बंद कर दें और इसे ठंडा होने दें। ये अच्छे से ठंडा हो गया है। अब एक ग्राइंडर जार ले लें और अच्छे से मसालों और तेल के सहित इसे इसमें डाल दें। आंवले, मसाले और तेल सहित इसे डालें। अब इसे दरदरा सा पीस लें। मुझे तो दरदरा ही पसंद है। यदि आप फाइन पेस्ट चाहते हैं तो फाइन पीस लें, पर इसे पीसने में पानी बिल्कुल भी यूज़ ना करें। बिना पानी के इसे पीसें, आसानी से पीस जाएगा। और अब ये देखिए, ग्राइंडर जार का ढक्कन मैं हटा रही हूँ। ये देखिए chutney कितना खूबसूरत दिख रहा है। इससे बहुत ही अच्छी, बहुत ही टेस्टी खुशबू आ रही है। इतने सारे मसालों के साथ इसे जो हमने पीसा है। ये देखिए chutney की कंसिस्टेंसी दरदरा सा पीस कर तैयार हुआ है। अब इस chutney को मैं इस कांच के बर्तन में रख रही हूँ। इसे फ्रिज में रखकर खाएंगे तो 20 से 25 दिनों तक ये ख़राब नहीं होगा। यदि मौसम ठंडा है तो इसे बाहर रख के भी 8-10 दिनों तक खा सकते हैं। इसे आप रोटी, पराठे, कचौरियाँ, चावल, दाल किसी के साथ भी खाएं। खाने का टेस्ट ये दो गुना कर देगा। ये देखिए chutney बनकर तैयार है। मैं इसे करी पत्ते से गार्निश भी कर दी हूँ। अब ये आपके खाने का टेस्ट दो गुना कर देगा। ये खाने में बहुत टेस्टी है। इसे बच्चे और बड़े सभी पसंद से खाएंगे। आप इसे घर में ज़रूर ट्राई करें। मेरे वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।